नमस्कार, Jus Hindi के खास कार्यक्रम Straight Talk में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ महेंद्र सिंह। आज आप और हम Straight Talk करने जा रहे हैं एक ऐसे मसले के ऊपर जो अक्सर सिर्फ और सिर्फ चुनाव में आ खड़ा होता है। एक ऐसे नज़ारे के ऊपर आप और हम Straight Talk करने जा रहे हैं जो अक्सर सिर्फ और सिर्फ चुनाव में देखने को मिलता है। क्या होता है चुनाव में? चुनाव में जो बड़े-बड़े नेता होते हैं ना, बड़े-बड़े मंत्री होते हैं, वो जनता के पैरों में होते हैं क्योंकि उन्हें वोट चाहिए होता है। वही नेता जिनके और जनता के बीच में सुरक्षा का एक बहुत बड़ा दायरा देखने को मिलता है, वही नेता जो जनता से दूरी बना लेते हैं पद मिलने के बाद, वही नेता विधायक बनने के बाद, सांसद बनने के बाद, मंत्री बनने के बाद जनता से इतने दूर हो जाते हैं कि जनता से संपर्क तक नहीं हो पाता। फिर चुनाव आते हैं, फिर वही जनता सुरक्षा के तमाम दायरों को तोड़ते हुए जनता के पैरों में पहुंच जाते हैं। जनता से उनका मिलना भी बहुत आसान हो जाता है। कभी गरीबों के घरों में जाते हैं, कभी खुद लोगों से हाथ मिलाने के लिए उनके बीच में पहुंच जाते हैं, खेतों में पहुंच जाते हैं, फसलें काटते हुए फ़ोटो खिंचवाते हैं, लोगों को गले लगाते हुए फ़ोटो खिंचवाते हैं, उनके बच्चों को गोद में उठाकर फ़ोटो खिंचवाते हैं। ये चुनावी मौसम में होता है। चुनावी मौसम में तमाम नेता सादगी दिखाते हैं, तमाम वीआईपी आम बन जाते हैं। जी हाँ, ये हमारे जो नेता होते हैं वैसे तो वीआईपी होते हैं, वीवीआईपी होते हैं, लेकिन चुनाव में इन्हें सादगी आ जाती है और सादगी को खूब बरतते हैं, खूब दिखाते हैं। कितने भी बड़े नेता हों, चुनाव के दौरान आप देखिएगा, इनका बर्ताव देखिएगा, इनकी अवेलेबिलिटी देखिएगा, जनता के बीच में ही मिलते हैं। एक मजाक मजाक में बात कही जाती है ना कि चुनाव तो दो ही चरणों में होने हैं। पहला चरण नेता जनता के चरणों में और दूसरा चरण लोग नेता के चरणों में। असल में देखा जाए तो इसे मजाक मत समझिएगा, ये सच है। अक्सर हमारे देश में यही होता है और नेताओं का जो बर्ताव होता है वो इसी तरह का होता है। आम दिनों में नेता वीआईपी होते हैं, वीवीआईपी होते हैं, बहुत दूर होते हैं जनता से, लेकिन जैसे ही चुनाव आ जाते हैं तो इन नेताओं को जनता की याद आती है, इन नेताओं को याद आती है कि हमें दिखाना है कि हम आपके सेवक हैं। और दिनों में जनता नेताओं की सेवक होती है। तो इस चुनावी मौसम में महज चंद दिनों की सादगी से आखिर क्या हासिल है, इसी के ऊपर आप और हम आज Straight Talk करेंगे। हमारे सवाल बड़े सीधे हैं जिन पर आप भी अपनी राय, अपने विचार हमारे साथ साझा कर सकते हैं। क्यों चुनाव के वक्त नेताओं को सादगी दिखानी पड़ती है? क्यों चुनाव के वक्त नेताओं को सादगी याद आती है? चुनाव में ठाठ बाट छोड़कर आखिर ये जो तमाम नेता हैं ये सादे क्यों बन जाते हैं? बाकी दिनों में ये जनता से क्यों दूरी बनाए रखते हैं? क्योंकि अगर ये कल्चर है, इतने ही जनता के करीब नेता तो तमाम दिनों में होने चाहिए। क्या चंद दिनों की जो ये सादगी है ये वीआईपी वीवीआईपी कल्चर को बदल देती है क्या? और क्या महज फोटो सेशन से ये गरीबों की हिमायती नज़र आने लग जाते हैं, गरीबों की हिमायती बन जाते हैं? सवाल यहाँ पर यह भी है कि वीआईपी नेताओं की सादगी के ऊपर आप तमाम एनआरआई दर्शक जो हमें देख रहे हैं, आपकी क्या राय है? और आप तुलना कीजिए तमाम विकसित देशों में जहां पर आप रह रहे हैं, वहां के नेताओं के कल्चर से, वीआईपी कल्चर से और हमारे नेताओं का जो कल्चर है, वीआईपी कल्चर है, उसके साथ तुलना कीजिए कि क्या तमाम जो विकसित देश हैं जहां पर हमारे तमाम एनआरआई दर्शक रहते हैं, वहां पर जो नेता हैं उनके पास भी इतना बड़ा सिक्योरिटी का दायरा होता है? क्या वहाँ पर भी महज चुनाव के अंदर जब चुनाव आ जाते हैं तभी जो हमारे नेता हैं वो कनेक्टिविटी दिखाते हैं जनता के साथ? ये तमाम सवाल हैं जिनके ऊपर आप अपनी राय, अपने विचार हमारे साथ साझा कीजिए। आप हमें बताइए कि आपका क्या मानना है, आपका क्या जानना है, आपकी क्या ओपिनियन है। टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आप देख पा रहे हैं वो डायल करके आप कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। आप हमें कॉल कीजिए क्योंकि ये आपका अपना कार्यक्रम है, ये आपका अपना मंच है। टेलीफोन की जो लाइन है वो खोल दी गई है। आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉल करेंगे, आप हमें बताएंगे तो आपकी बात हम तक पहुंचेगी, हमारी बात देश की सियासत तक पहुंचेगी, देश की सरकार तक पहुंचेगी। तमाम जो वीआईपी लोग हैं, तमाम जो नेता लोग हैं, आप चुनाव के दौरान अगर इनका बर्ताव देखेंगे तो आपको बिल्कुल उलट बर्ताव लगेगा। आप देखिए हेमा मालिनी किस तरह से आशीर्वाद लेने की कोशिश कर रही हैं और ये दुष्यंत चौटाला हैं, हरियाणा से सांसद हैं, मतलब खेत में लामणी बोलते हैं, ये करने का काम कर रहे हैं। संबित पात्रा BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी हाथ में गेहूं है और प्रियंका गांधी बखूबी जानते होंगे खेतों में हैं। आप हेमा मालिनी जानते होंगे मथुरा से BJP के उम्मीदवार हैं, सांसद भी हैं। कुलदीप बिश्नोई भजन लाल के बेटे, पूर्व केंद्रीय मंत्री और मुख्यमंत्री। और ये हैं किरण चौधरी, ये हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी बंसीलाल की बहू हैं। आप जानते होंगे प्रियंका गांधी। प्रियंका गांधी मतलब इन दिनों काफ़ी मंदिरों में देखने को मिल रहे हैं। और आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाँव धोए थे इन्होंने दलितों के सफाई कर्मचारियों के। आप ये तमाम तस्वीरें देखते जाइए और याद करते रहिए कि क्या आम दिनों में आपको ऐसी तस्वीरें देखने को मिलती हैं। आप अपने जहन में इस सवाल को पूछते रहिए कि क्या ये रोज़ की कहानी है, क्या ये रोज़ की तस्वीरें हैं, क्या हम हर इंडिया में अक्सर ऐसा देख सकते होंगे, नहीं देख सकते होंगे। इसका बड़ा सीधा और साफ सवाल जवाब तो यही है, ये सिर्फ और सिर्फ चुनाव के दौरान होता है जनाब। चुनाव के दौरान बड़े सादे बन जाते हैं हमारे नेता। कुलदीप बिश्नोई को देखिए, किसानों के बीच में उनके साथ बैठकर खाना खा रहे हैं, तस्वीरें खिंचा रहे हैं किरण चौधरी। और देखिए कुलदीप बिश्नोई, गेहूं का सीज़न है और गेहूं का जो काम है उसमें हाथ बंटा रहे हैं। और चुनाव के वक्त मंदिरों में नेता देखने को मिलते हैं, मस्जिदों में नेता देखने को मिलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सफाई कर्मचारियों के पांव धो रहे हैं। सफाई कर्मचारी जिनकी हालत हमारे देश में एक तरह से देखा जाए तो शायद दुनिया में सबसे दयनीय है। कुछ वक्त पहले की एक खबर है, दिल्ली में शायद चार पता नहीं छह सफाई कर्मचारी सीवरेज की सफाई करते हुए अपनी जान गंवा देते हैं। सफाई कर्मचारी पूरे देश में इसी तरह से सीवरेज की सफाई के दौरान अपनी जान गंवा रहे हैं। क्यों अपनी जान गंवा रहे हैं? क्योंकि उनके पास ना तो सीवरेज की सफाई करने के लिए जो ज़रूरी उपकरण होते हैं, जो ज़रूरी मशीनें होती हैं, यंत्र होते हैं, वो नहीं होते। जो ज़रूरी ड्रेस होती है यहाँ तक वो तक इन सफाई कर्मचारियों के पास नहीं होती। सफाई कर्मचारियों के पास ऐसा कोई यंत्र नहीं होता, ऐसी कोई मशीन नहीं होती कि वो सीवरेज में उतरकर वहाँ पर उतरने से पहले ये जांच लें कि इसमें कोई जहरीली गैस तो नहीं है, कोई जानलेवा गैस तो नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है सफाई कर्मचारियों के पास। लेकिन जब उन्हें सम्मान देने की बात आती है, उनका मान बढ़ाने की बात आती है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके पैर धोते हैं, उनके पैर धोते हैं। इस बात पर बहस नहीं की जाती कि इन सफाई कर्मचारियों को तनख्वाह कितनी मिलती है, इन्हें साधन कितने मिलते हैं, इन्हें ड्रेस मिलती भी है या नहीं मिलती है, इन्हें वर्दी मिलती भी है या नहीं मिलती है। क्यों सफाई कर्मचारी सीवरेज की सफाई करते हुए अपनी जान गंवा देते हैं? क्यों सफाई कर्मचारियों को घातक बीमारियों का सामना करना पड़ता है? ये तमाम सवाल हैं और इन तमाम सवालों के साथ एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे। छोटा सा ब्रेक, बहुत जल्द लौटेंगे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। स्वागत आपके फ़ोन कॉल्स का भी है, स्वागत आपकी राय, आपके विचारों का भी है। आप हमें कॉल कीजिए, आप हमें बताइए कि जो तस्वीरें हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जो सवाल हम आपसे पूछ रहे हैं, उसके बारे में आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार हैं। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आप देख पा रहे हैं वो डायल करके आप भी कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। आप हमें बता सकते हैं आखिर चुनाव के वक्त की ये जो नेताओं की सादगी है ये आपको कितना भाती है। आप हमें बताइए कि जो नेता चुनाव के बिना, चुनाव के अलावा जो आम दिन होते हैं उनमें क्यों वीआईपी बने घूमते हैं, क्यों जनता और ख़ुद के बीच सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा दायरा खड़ा कर लेते हैं, क्यों ऐसे हालात बना लेते हैं, क्यों इतनी दूरी बना लेते हैं कि जनता का अपने नेता तक, अपने प्रतिनिधि तक पहुंच पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और फिर वही नेता जब चुनाव आते हैं तो जनता के बीच होते हैं, जनता के घरों में होते हैं, मोहल्लों में होते हैं, जनता की झोपड़ी में होते हैं। कोई उनके साथ खाना खाते हुए फ़ोटो खिंचवाता है, कोई गले लगा के फ़ोटो खिंचवाता है, कोई उनके बच्चों को गोद में लेकर फ़ोटो खिंचवाता है। अब नया सीज़न शुरू हुआ है, खेतों में जाया जा रहा है, खेतों में गेहूं कटवाए जा रहे हैं, सीज़न है। हेमा मालिनी के फ़ोटो आपने देखे होंगे, कुलदीप बिश्नोई, दुष्यंत चौटाला, बहुत सारे ऐसे नेताओं के फ़ोटो देखने को मिले। राज्यवर्धन सिंह राठौर, उनकी भी एक तस्वीर सामने आई थी। फ़ोटो खिंचवाने के चक्कर में कच्ची फसल को काटने लगे थे। ये तमाम तस्वीरें हैं, ये दरअसल तस्वीरें नहीं हैं, ये तमाम सवाल हैं और इन सवालों के ऊपर हम आपकी राय जानना चाहते हैं, आपके क्या ख्यालात हैं ये जानना चाहते हैं। तमाम एनआरआई दर्शक हमें कॉल कर सकते हैं क्योंकि अलग-अलग मुख्तलिफ देशों में आप भी रहते हैं। अगर आप तुलना करें भारत के वीआईपी कल्चर की, भारत के इस चुनावी कल्चर की और जिन जिन देशों में आप रह रहे हैं उन देशों के वीआईपी कल्चर और चुनावी कल्चर के, तो क्या अंतर पाते हैं? क्या वहाँ भी इसी तरह से होता है? ये चंद दिनों का फरेब होता है क्या? कहने को तो हमारे देश में लोकतंत्र है। लोकतंत्र का मतलब होता है लोगों का तंत्र, लोकतंत्र मतलब इसमें लोक बड़ा है, लोग बड़े हैं, जनता बड़ी है, तंत्र उससे छोटा है। तंत्र लोगों की सेवा करने के लिए है, जनता की सेवा करने के लिए है। और तंत्र में क्या होता है? तंत्र में आते हैं हमारे नेता, तंत्र में आते हैं हमारे अधिकारी, तंत्र में आते हैं हमारे कर्मचारी। इसीलिए इन तमाम नेताओं को, अधिकारियों को जनता का सेवक कहा जाता है, जनता का नौकर कहा जाता है। लेकिन मालिक कौन होता है? मालिक होती है जनता। बस इतना भर लोकतंत्र की परिभाषा हमारे देश के लोग आज तक नहीं समझ पाए हैं। बस इतना भर भी समझ ले हमारे देश के लोग तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। इन नेताओं को अपनी जो हालत है, अपनी जो सच्चाई है, लोकतंत्र में उनका जो ओहदा है, उनकी जो औकात है, वो याद आ जाएगी। और जनता का जो ओहदा है, जनता की जो औकात है, वो जनता अगर समझ ले तो फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन नेताओं को भी और ज़रूरत नहीं पड़ेगी लोगों को भी महज चुनाव के दौरान ही अपने नेता, अपने प्रतिनिधि तक पहुंचने की। ये आम दिनों में भी होगा। आप भला बताइए कि हमारे देश के नेता किस तरह से रहते हैं। हमारे देश के नेता अब भी शाही तरीके से रहते हैं, राजशाही हो मानो इस देश में कि वो इस देश के राजा हों और उस उनके सामने उनके जो वोटर्स हैं वो उनकी प्रजा हो। नहीं, ये गलत है। अगर ये कल्चर हमारे देश में चल रहा है तो सही मायनों में हमारे देश में लोकतंत्र नहीं आया है। महज पाँच साल में एक बार वोट डाल देने को लोकतंत्र नहीं कहा जा सकता। महज पाँच साल में एक बार नेता आपके दरवाजे के ऊपर आ जाएं, आपके पैरों में पड़ जाएं, आपके साथ फोटो खिंचवा ले, आपके खेतों में चले जाएं, एक बार आपके साथ बैठकर हंस मुस्कुरा ले, एक बार आपके खेतों में आकर आपके साथ खाना खा ले, महज इतने भर से नहीं होगा। इन तमाम नेताओं को समझना होगा लोकतंत्र क्या है और तमाम जनता को समझना होगा कि लोकतंत्र क्या है। लोकतंत्र में जनता मालिक है और जो तस्वीरें आप महज चुनाव के दौरान खिंचवाते हैं, जो बर्ताव आप महज चुनाव के दौरान दिखाते हैं, ये आपको हमेशा हमेशा के लिए बरतना पड़ेगा। आपको मानना पड़ेगा कि जनता आपकी मालिक है और आप सेवक हैं। तो महज एक बार फोटो खिंचवा के आप ये मत समझिए कि जनता धन्य हो गई है, ना, बिल्कुल मत समझिए, क्योंकि जनता आपको वोट देकर, अच्छी खासी सैलरी देकर, तमाम ठाट बाट देकर, तमाम सुविधाएं देकर, अपना पेट काट काट के टैक्स देकर आप लोगों के तमाम वीआईपी कल्चर को ढोती है। और फिर आप चंद दिनों का फरेब करके फिर से राजशाही वाले मोड में चले जाते हैं और फिर किसी राजा की तरह जीते हैं और जनता को प्रजा की तरह देखते हैं।
ये लोकतंत्र नहीं है। लोकतंत्र लोगों के दिलों में, जहन में बस जाना चाहिए। यह हमारी सरकारों की, अब तक की जितनी भी सरकारें रही हैं, उनकी सबसे बड़ी विफलता मैं कहूँगा रही है कि उन लोगों ने आज तक भी हमारे देश के लोगों को, हमारी जनता को लोकतंत्र नहीं सिखाया है, लोकतंत्र की परिभाषा नहीं सिखाई है। कहने को हो जाता है कि जनता के लिए, जनता द्वारा, जनता की सरकार, बस यही तो है लोकतंत्र। आप परिभाषाओं से, शब्दों से बाहर निकल कर अगर लोकतंत्र को जिएंगे तो हमें पता चलेगा कि महज चुनाव लोकतंत्र नहीं है, महज पाँच साल में एक बार वोट डाल देना लोकतंत्र नहीं है। लोकतंत्र का दायरा, लोकतंत्र की परिभाषा बहुत विस्तृत है और इसी के ऊपर आप और हम आज Straight Talk कर रहे हैं। आप हमें बताइए कि क्या ये जो नेताओं का वीआईपी कल्चर है, क्या ये असल में लोकतंत्र है? जिस तरह से हमने देखा है two tier, three tier security, SPG security, अलग-अलग स्टेट्स की अपनी अपनी सिक्योरिटी होती है, उसे अलग-अलग नाम दे दिया जाता है। इस तरह की सिक्योरिटी के दायरे में हमारे नेता रहते हैं। बहुत बार तो हमने ये भी देखा है कि सरपंच, पंच बन जाए, पार्षद बन जाए, उसके बाद ही सिक्योरिटी में रहने लग जाते हैं हमारे नेता। मतलब इतना क्या डर है आप लोगों को? और सिक्योरिटी में रहने का मतलब महज सुरक्षा से संबंध नहीं है। सिक्योरिटी में रहने का मतलब अपने आप में ये हो जाता है कि जनता और नेता के बीच में वो सिक्योरिटी आ जाती है, वो दूरी आ जाती है। आप देखिएगा कि जब भी कोई नेता और नेता का काफिला या नेता का एक समूह कहीं से गुजरता है तो उनकी सिक्योरिटी एक तरह से जनता को दुलत्ती मारती हुई चलती है। मतलब जनता हाथ बांधे, जनता अपने आप में उनके सामने हाथ जोड़े खड़ी नजर आती है। हेलो, हेलो जी, हाँ, हाँ जी नमस्कार।
हेलो, नमस्कार,
हाँ जी, शुभ नाम जी आपका, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मेरा नाम है इंद्रवदन पटेल, मैं जर्सी सिटी में से बोल रहा हूँ।
जी इंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार हैं? एक तो हमारे नेताओं का जो वीआईपी कल्चर है और महज चुनाव के दिनों में जिस तरह से वो सादगी दिखाते हैं, इसके ऊपर।
वो जो सब ढोंग होता है, छलावा होता है, नाटक होता है, इसको जो आ, दूसरे देशों में है, ऐसे जैसे अमेरिका में या इजराइल में देखूं, सब सीधे साधे हैं, बहुत ऑनेस्ट होते हैं, काम करते हैं, वो भी एक हमारी जॉब है ऐसा ही समझ के काम करते हैं, कोई छोटा बड़ा जैसी उसका बात नहीं होती है।
जी। जी।
और सबका इसका इवैल्यूएशन होना चाहिए।
जी।
यहाँ हमारे यहाँ दो पार्टी सिस्टम नहीं है, हमें हमें ब्रेन ट्रस्ट होना चाहिए जो देखेगा कि भी सारी दुनिया में क्या चल रहा।
है, क्या करना चाहिए। अभी देखो कि तीस साल में चाइना कितना आगे आ गया, तो हमें चाइना को फॉलो करने का सोचना चाहिए।
हम्म हम्म।
ऐसे ब्रेन ट्रस्ट करना चाहिए कि जो बोलेगा कि भाई हाँ चाइना जैसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो। और यहाँ इतना सब तैयार है, जो देखते हैं कि मकान बना और मकान गिर गया, मल्टी स्टोरी बनाते हैं और उसके अंदर आग लग जाती है, आदमी मर जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म
तो ये सारी दुनिया में, खास करके न्यूयॉर्क में मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है और उसका सब तैयार है।
हम्म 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 हम्म।
सीधा सीधा एक ही बात होना चाहिए, जब भी
जी।
वो स्पेसिफिकेशन लगता है इंजीनियर, तभी इंडिया में आईएसआई लिखता है कि as per Indian standard specification.
हम्म। हम्म। जी।
इसमें जो ये, ये लिख दे as per A S T M, as per American American Society of Testing of Material, ये एक शब्द बहुत काम में आ जाता है।
हम्म।
इंडिया में ब्रिज पड़ जाता है, कुछ टूट जाता है तो गवर्नमेंट को घाटा होता है।
हम्म।
अमेरिका के अंदर कुछ भी ब्रिज हो गया, मान लो कि हमारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर गिर गया, तो गवर्नमेंट का एक पैसा भी घाटा नहीं हुआ, क्योंकि ये सब पैसे इंश्योरेंस कंपनी में से मिले उनको और इंश्योरेंस कंपनी ये सब करेगी।
हम्म। हम्म। जी।
तो हमें अच्छी अच्छी जो चीजें हैं वो उसको अडॉप्ट करनी चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए।
जी।
<coughs> सारी दुनिया में
जी इंद्र जी, आप इंडिया में इंडिया में कहाँ से कहाँ के रहने वाले हैं सर?
हम अहमदाबाद से रहने वाले हैं, गुजरात से, अहमदाबाद से।
अहमदाबाद से। जी जी। इंद्र जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया और अपनी कीमती राय हमारे साथ साझा की। और अच्छा लगेगा कि आप कॉल करते रहा कीजिए, बहुत अच्छा लगता है हमें, क्योंकि ये आप लोगों का ही कार्यक्रम है, ये आप लोगों का ही मंच है।
जरूर।
बहुत बहुत शुक्रिया इंद्र जी।
ये बहुत ही एक और मैं सजेशन दूंगा आपको कि आप जो आप जो अभी लगाते हैं जो टाइटल सोच करते हैं कि भाई ये काम करने का, तो इसमें आपको ये करना चाहिए कि भाई चलो सब बताए कि इंडिया को अभी क्या करने का है, कि क्या करना चाहिए, क्योंकि एक दफे एक बाजू चाइना है और एक बाजू पाकिस्तान है।
जी जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो जैसे इंदिरा ने किया था कि सोवियत संघ के साथ यूएसएसआर के साथ ट्वेंटी इयर्स का एग्रीमेंट कर दिया था, ऐसा उसको इसराइल के साथ और सब के साथ एग्रीमेंट कर देना चाहिए, जिससे एक पैसा भी हमको और एयरप्लेन वगैरह का खर्च नहीं करना पड़े और ये सब उससे आएगा।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो ऐसा करने का है तो आप ऐसा कंटेक्ट रखो।
बिल्कुल इंद्र जी, मैं आपका, आप, आपकी सलाह बेहतर है और बल्कि एक दिन मैं चाहूँगा कि ज़रूर शायद नेक्स्ट वीक इसी मसले को लेकर कार्यक्रम करूँ और उस दौरान बिल्कुल मैं चाहूँगा कि आप हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा। आज बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया, अपनी कीमती राय हमारे साथ साझा की।
ज़रूर।
इंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद।
आप बहुत अच्छा काम करते हैं, करते रहो।
Thank you so much sir, thank you so much. छोटे से ब्रेक के लिए हमें यहाँ पर रुकना है, छोटा सा ब्रेक, बहुत जल्द लौटेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। स्वागत आपके फ़ोन कॉल्स का भी है, आपकी राय, आपके विचारों का भी है। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आप देख पा रहे हैं वो डायल करके आप भी कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। ये आप लोगों का अपना कार्यक्रम है, ये आप लोगों का अपना मंच है। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर देख रहे हैं वो डायल करके आप भी इसका हिस्सा ज़रूर बनिए। आप लोगों की जो बात है, आप लोगों की जो राय है, ओपिनियन है, वो हम तक पहुंचेगी, इस देश की तमाम सियासत तक पहुंचेगी, सरकार तक पहुंचेगी। बहुत ज़रूरी है आप लोगों की राय। इंद्र जी, ब्रेक पर जाने से पहले हमारे एक दर्शक हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने हमें बताया कि आखिर नेता क्यों अलग तरह से अपने आप को समझते हैं। तमाम लोग जिस तरह से अपनी अपनी नौकरी करते हैं, अपनी अपनी जॉब करते हैं, उसी तरह से एक नौकरी उन, एक जॉब उनकी भी है। एक तरह से आप देखिए कि जो हमारे नेता हैं, मंत्री हैं, ये हैं तो सर्विस प्रोवाइडर ही, है तो हमारी कर्मचारी ही, जनता के सेवक ही तो हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इन्हें सैलरी थोड़ी ज़्यादा मिलती है, इन्हें सुविधाएं कुछ ज़्यादा ही मिलती है, इन्हें ज़रूरत पड़ने के ऊपर सिक्योरिटी भी मिल जाती है, इन्हें अधिकार कुछ ज़्यादा हासिल हैं, लेकिन इनकी जिम्मेदारी भी है। इनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जनता के प्रति, इनकी जिम्मेदारी है जनता को फैसिलिटेट करना, इनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जनता की सेवा करना, और इनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि जनता के बीच में और ख़ुद के बीच में किसी तरह का गैप ना आ पाए। जनता और नेता को मिलने के लिए, जनता और नेता के संवाद के लिए उन्हें पाँच साल का इंतज़ार ना करना पड़े। ये चुनाव के दौरान ही ना हो कि जनता के बीच में आ रहे हैं नेताजी, जनता के साथ संपर्क कर रहे हैं, अटखेलिया कर रहे हैं नेताजी। ये लोकतंत्र नहीं है। और इंद्र जी ने बड़ी कई अहम बातें बताई, उन्होंने जिक्र किया और भी कई सारे देशों का, उन्होंने अमेरिका का ख़ास तौर पर जिक्र किया कि वहाँ पर ऐसा नहीं है। आप देखिएगा कि वहाँ पर नेताओं, जो तमाम नेता होते हैं वो सिक्योरिटी के इतने बड़े दायरे में नहीं रहते हैं।
अब मैं ब्रेक पर जाने से पहले जिक्र भी कर रहा था कि हमारे देश में होता ये है कि कोई पार्षद बन जाए, कोई सरपंच बन जाए, उसके ठीक बाद सबसे पहला काम ये होता है कि सिक्योरिटी के लिए अप्लाई करो। उसे अपने साथ में एक सिक्योरिटी गार्ड ज़रूर चाहिए होता है और ये सिक्योरिटी गार्ड उनकी सिक्योरिटी करने से ज़्यादा काम करता है लोगों को नेता से दूर करने का। ये सिक्योरिटी किसी अपराधी से नहीं चाहिए होती ज़्यादातर नेताओं को, ये सिक्योरिटी चाहिए होती है जनता से, उसी जनता से जिस जनता ने नेताजी को नेता बनाया है, विधायक बनाया है, एमपी बनाया है, मंत्री बनाया है। अब आप उसी जनता से दूरी बनाने लग जाते हैं सिक्योरिटी के नाम पर। अब फ़र्ज़ कीजिए कि अगर इतना ही डर लगता है, इतना ही खतरा है आपकी जान को, तो आप नेता बनते ही क्यों हैं? कोई और काम कीजिए। आप देख रहे, देखते होंगे कि तमाम आम दिनों में क्या होता है कि नेताजी का काफिला चल रहा होता है, तमाम रेड सिग्नल ग्रीन कर दिए जाते हैं, तमाम जाम हटा दिए जाते हैं, तमाम कॉरिडोर को एक तरफा कर दिया जाता है, रूट लगा दिए जाते हैं, डाइवर्जन्स कर दिए जाते हैं, ताकि हमारे नेताजी की एक मिनट भी ख़राब नहीं होनी चाहिए। लेकिन जब नेताजी सड़क के ऊपर नहीं होते हैं तो उन्हीं सड़कों के ऊपर ट्रैफिक सिग्नल्स से होकर गुजरना पड़ता है, ट्रैफिक जैम से होकर गुजरना पड़ता है। सीधी साधी सड़कों के ऊपर भी सीधे सीधे नहीं चला जाता। ज़्यादातर शहरों में हालात ये हो गए हैं कि इंच इंच करके किलोमीटर्स का सफ़र तय करना पड़ता है। लेकिन नेताजी के साथ ये नहीं है। नेताजी के लिए हमारे देश में एक अलग ही व्यवस्था है। कहने को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान कर दिया था कि हम वीआईपी कल्चर ख़त्म करेंगे, और वीआईपी कल्चर ख़त्म करने के नाम पर जो लाल बत्ती लगी होती है, जो सायरन लगा होता है वीआईपीज़ के गाड़ियों के ऊपर, उसको हटवा दिया था। तमाम नेताओं ने बड़े चाव के साथ उसे हटवाया और ख़ुद भी हटाया अपनी गाड़ी के ऊपर से। उसको हटाते हुए फोटो क्लिक किया, उसे social media के ऊपर खूब वायरल किया, बताया कि हमारे नेता अब वीआईपी नहीं रहे हैं। लोगों को भी लगने लगा कि शायद वीआईपी होने का मतलब यही है कि आपकी गाड़ी के ऊपर सायरन लगा हुआ है, लाल बत्ती लगी हुई है, अब ये हट गई है तो आप मान के चलिए कि नेताजी भी आम लोग हो गए हैं, आम लोगों की तरह वो भी आपको आपकी जो साइड बस है, बस की साइड वाली सीट के ऊपर बैठे हुए मिलेंगे, ट्रेन में सफ़र करते हुए मिलेंगे, ट्रैफिक जाम में फंसे हुए मिलेंगे। ये लगने लगा था लोगों को, लेकिन ऐसा असल में हुआ थोड़ा ही है। जो वो लाल बत्ती है वो वीआईपी कल्चर थोड़ा इन पैदा करने वाली होती है। वीआईपी कल्चर तो नेताजियों के यहाँ पे है, जो यहाँ पे फिट है वो है, वो किसी बत्ती के हटाए हटाए जाने से नहीं हटने वाला। फिर लोगों ने देखा कि नेताजी का काफिला आता है तब तो कोई जाम नहीं लगता, तब तो सब कुछ एक ही रूट पे कर दिया जाता है। नेताजी को जहाँ से गुजरना होता है वहाँ पर रूट लगा दिए जाते हैं, डाइवर्जन लगा दिया जाता है, एंबुलेंस तक को, फायर ब्रिगेड की गाड़ियों तक को अपना रास्ता बदलना पड़ता है, क्योंकि नेताजी का वक्त बर्बाद नहीं होना चाहिए, उनका वक्त सबसे ज़्यादा कीमती है। ये जब तस्वीरें हमारे सामने होती हैं ना, जब ये नज़ारे हमारे सामने होते हैं, तब सवाल उठ खड़े होते हैं, तब हम आपसे Straight Talk करते हैं, तब हम आपसे पूछते हैं कि आखिर ये जो वीआईपी कल्चर है इसके बारे में आप लोगों की क्या राय है। और फिर चुनाव जब आते हैं ये तमाम वीआईपी कल्चर फुर्र हो जाता है, तब नेता आते हैं जनता के चरणों में। ये चंद दिनों की जो सादगी है, ये चंद दिनों का जो लोकतंत्र है, चंद दिनों का जो ये एहसास है कि जनता हमारी माई बाप है, जनता हमारी वोटर है, जनता हमारी मालिक है, जनता ही हमें अपना पेट काट काट कर टैक्स देते हुए हमारी सैलरी की, हमारे ठाट बाट की तमाम व्यवस्था करती है। ये चंद दिनों का जो एहसास और सादगी है, इसके बारे में आप लोगों की क्या राय है, आप लोगों के क्या विचार हैं? क्या महज चंद दिनों का जो ये ड्रामा करके, फ़ोटो सेशन करके नेता ठग ले जाते हैं पूरे पाँच साल के लिए हमारी जनता को, इसके ऊपर आप लोगों की राय, आपके विचार चाहिए। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आप देख पा रहे हैं वो डायल करके आप भी कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। आप ज़रूर हमें कॉल कीजिए, ये आपका अपना कार्यक्रम है, ये आपका अपना मंच है। हम ये चाहते हैं कि इंद्र जी ने जिस तरह से हमें कॉल किया, आप भी हमें कॉल कीजिए, क्योंकि चंद नई बातें, चंद नई जानकारियाँ आप इस कार्यक्रम में ज़रूर जोड़ेंगे। चार नए संदेश जो इस देश की सियासत के लिए होगा, इस देश की जनता के लिए होगा, इस देश के नेताओं के लिए होगा, वो आप देंगे। सतीश चंद्र जी हमारे एक दर्शक हैं जो लगातार हर कार्यक्रम में हमारे साथ ज़रूर जुड़ते हैं। वो जब भी हमसे बात करते हैं तो वो बताते हैं कि कितना अंतर है तमाम और देशों के जो सिस्टम है उसमें, और ख़ासतौर पर वो इस बात का भी जिक्र करते हैं कि दशकों पहले क्या हुआ करता था हमारे ही देश में और आज हमारे देश में क्या हो रहा है। ये जो अनुभव है ये हम Straight Talk के ज़रिए साझा करना चाहते हैं। छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, आपके फ़ोन कॉल्स का इंतज़ार जारी है। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। सतीश जी जो हमारे श्रोता हैं, जो हमारे दर्शक हैं, व्यूअर हैं, वो अक्सर हमारे साथ जुड़ते हैं। एक बार फिर हमारे साथ फ़ोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सतीश जी, बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत धन्यवाद है आपका कि आज फिर आपने कॉल किया है और इस महत्वपूर्ण मसले के ऊपर मैं ज़रूर चाह रहा था कि आपके कीमती विचार, आपकी जो कीमती राय है वो ज़रूर जुड़े। किस तरह से देखते हैं आप नेताओं के बीच में और जनता के बीच में जिस तरह का वीआईपी कल्चर के नाम पर गैप होता है, उसको किस तरह से देखते हैं और चुनाव के दौरान इस गैप को किस तरह से नेता दूर कर लेते हैं, उसे किस तरह से देखा जाए?
जी महेंद्र जी, धन्यवाद बहुत बहुत। 1962 की मुझे बात याद आती है जी कि हमारे मंत्री होते थे वी के कृष्णा मेनन।
जी।
एक दफा जी कृष्णा मेनन जी लेक्चर देने के लिए हमारे कॉलेज में आए।
हम्म।
मैं उस वक्त करनाल में था, दिल्ली के पास एक सिटी है जी करनाल।
हरियाणा में है करनाल।
महेंद्र जी उस, हाँ जी, उस वक्त जी महेंद्र जी वो जो थे कृष्णा मेनन जी स्टेज के ऊपर चौकड़ी मार के बैठे, क्योंकि वो छोटा शहर था, छोटा ग्रुप था, सादगी का समय था, और वहां पे बैठ के इस तरह से वो उनके मुंह से अंग्रेजी और हिंदी का धारा प्रवाह इतना सुंदर निकलता था कि जितने लोग सुनने वाले थे वो अपने आप उनके साथ जुड़ते चले जा रहे थे।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म।
ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो सारे मंत्रीगण सारी लोकसभा के लिए एक उदाहरण बन जाते हैं कि देखिए ये भी सादगी के साथ रहते हैं और बिना किसी दिखावे के साथ रहते हैं, बिना लाल बत्ती के रहते हैं, लेकिन देखिए भारत का सम्मान यूनाइटेड नेशंस तक जाके इतना ऊंचा करते हैं कि यूनाइटेड नेशंस में जो कृष्णा मेनन जी ने लेक्चर दिया हुआ है कश्मीर के बारे में, वो आज तक दुनिया के जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स के लिए वो एक उदाहरण बना हुआ है जी।
हम्म। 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 जी।
अब मैं आपको एक साधारण शब्दों में कहूं, भारत में कहा जाता है नेताओं के बारे में, ये जिनकी हम आजकल बातें कर रहे हैं, जो कटे कटाए गेहूं को हाथ में पकड़ के फिर दातरी से काट के दिखा देते हैं, हाँ जी, और कुछ लोग जाके वो अपना दलितों के घरों में देखते हैं कि रोटी खा रहे हैं, हाँ जी, परोठे साथ बांध के लाएंगे या वहां आके पिज्जा बाहर से ऑर्डर कर देंगे, इस इस तरह के ये काम करते हैं जी।
हम्म। हाँ। जी जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ जी, इन लोगों के बारे में कहा जाता है कि भाई काम करो या ना करो, काम का जिक्र करो, काम का फिक्र करो और फिक्र का जिक्र करो।
जी। हम्म।
बस काम करो या ना करो, काम का बस फिक्र करो और फिक्र का जिक्र करो।
हम्म। करो, फिक्र का जिक्र करो।
ये ही लोग, ये नेता पांच जैसे ही ये लोकसभा में पहुंचते हैं जी, यही कुछ करते हैं और अपने जो पुराने मुद्दे हैं सब भूल जाते हैं।
हम्म।
उसके लिए जी हमारे देश में वोटर्स एम्पावरमेंट एक्ट एक आना चाहिए, ताकि वोटर अपना राइट टू रिकॉल वो यूज कर सके। अब देखिए इन देशों में जहां हम रहते हैं वहां पर क्या सिस्टम है जी, Town hall system.
हम्म। हम्म।
Mahendra ji, साल डेढ़ साल बाद यहाँ के जो चुने हुए नेता हैं, जिनको हम रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं या सेनेटर कहते हैं, उनकी जी टाउन हॉल मीटिंग होती है बकायदा हर साल में या डेढ़ साल में अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स के साथ, और उस कॉन्स्टिट्यूएंट्स में सारे लोग चारों तरफ बैठते हैं और नेता बीच में खड़ा होता है।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म।
नेता नेता को जी बिल्कुल स्टेज के ऊपर बिठा के उसके गले में कोई फूलों का हार नहीं डालता, कोई इस तरह के तमाशे नहीं होते जी यहाँ पे। और वहां नेता जब लोगों के बीच में खड़ा होता है और सारे वोटर्स चारों तरफ बैठते हैं, सबका हक होता है और सब सवाल पे सवाल इस तरह दागते हैं उसके ऊपर कि तुमने अगर ये कहा था पॉट होल्स हमारी सड़कों के ठीक करवाने के लिए, तो पॉट होल्स क्यों नहीं ठीक करवाए?
हम्म।
अगर स्कूलों के लिए तुमने प्रॉमिस किया था फंड्स हमें एजुकेशन मिनिस्ट्री से मिलेगा, तो फंड्स क्यों नहीं आए?
जी। जी।
और अब पिछले हमारे पिछले महीने हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सर्विस क्यों बंद हुई स्नो की वजह से? तुम लोगों ने पहले से स्नो रिमूवल के अरेंजमेंट्स क्यों नहीं किए?
हम्म।
कहने का मतलब जी हर एक वोटर यहाँ पे सशक्त वोटर है और वोटर को पता है मैं साल बाद इसकी दुम पकड़ के खींच लूंगा।
हम्म।
माफी करना जी मेरे शब्दों की, लेकिन यही एक तरीका है करने का हमारे उन एमपीज का जो जाके पार्लियामेंट में और लोकसभा के अपने दिए हुए घरों में जाके दुम दबा के बैठते हैं और पांच साल तक फिर ये वोटरों को अपनी शक्ल नहीं दिखाते कि ये कहीं से हमारी परफॉर्मेंस रिपोर्ट ना हमसे मांग ले।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, ये सब होना ज़रूरी है। सतीश जी, वक्त की कमी है, वक्त की वजह से हमें ख़त्म करना है कार्यक्रम।
ये जी
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे साथ जुड़े, अपनी कीमती राय आपने हमारे साथ साझा की।
जी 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 धन्यवाद, धन्यवाद जी, धन्यवाद महेंद्र जी, आप खुश रहे, बहुत अच्छा मुद्दा लेके आए। भारत माता की जय हो।
Thank you sir, Bharat माता की जय। तो सतीश जी और इससे पहले इंद्र जी हमारे साथ जुड़े थे। नेता लोग अपने आप को सच में वीआईपी मत समझिए, आप सेवक हैं, आप लोकतंत्र में जनता से नीचे हैं और जनता इन नेताओं की सेवक अपने आप को मत समझिए, अपनी ताकत को समझिए, अपने वोट की ताकत को समझिए। आप समझिए कि आप इस देश के मालिक हैं, आप इन नेताओं के मालिक हैं। आज Straight Talk में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।